तो फ्रेंड्स, यहाँ पे नाश्ता बनाने के लिए ना मैंने एक कप जो है वो gehu ka aata लिया है। अब उसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमें थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि अंदर जो हम मसाला स्टफ़ करेंगे ना उस पर भी नमक होगा। तो बस अभी हमें इसमें कुछ नहीं मिलाना है, बस धीरे धीरे पानी डाल के हमें इसका एक ऐसा डो तैयार करना है कि ना ही वो बहुत ज़्यादा कड़क हो और ना ही वो बहुत ज़्यादा नरम हो। तो बस हमें ऐसा ही एक अच्छा सा डो बना के तैयार कर लेना है। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छा सा डो तैयार कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा जो डो है वो बनके तैयार हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि ना ही ये बहुत ज़्यादा कड़क है और ना ही ये नरम है। तो बस अब हम इसे पाँच मिनट के लिए जो है ना थोड़ा साइड में रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। और तब तक हम एक बाउल ले लेते हैं और दूसरी प्रिपरेशन करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक तीन उबले हुए आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के हैं। और जो ये जो बारीक वाली जो कद्दूकस होती है ना, जिससे हम अदरक वगैरह किसते हैं, बस उसी से ही हमें आलू को किसना है, जिससे कि बिल्कुल भी उसमें लम्स वगैरह ना रहें। तो बस हमारा ये जो आलू है वो किस चुका है। तो अब हम इसमें चार जो खाने वाले चम्मच होते हैं ना, जिससे हम खाना खाते हैं, बस उससे चार चम्मच जो है वो हम चावल का आटा मिलाएँगे। तो चार चम्मच चावल का आटा मिला देते हैं इसमें। तो इससे हमारा जो अंदर का मसाला रहेगा ना वो बहुत क्रिस्पी रहेगा। तो बस यहाँ पे कटी हुई धनिया मिला देना है हमें और साथ ही हम हरी मिर्च भी मिला देंगे। हरी मिर्च आप अपने अनुसार मिलाइए कि आपको कैसा कितना तीखा चाहिए ना उतना मिलाइए। और इसके बाद जो है हम थोड़ा इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक हमें ऐसा ऐड करना है कि हमने बाहर भी डाला हुआ है तो सब बैलेंस हो जाए ये देखते हुए। आधी चम्मच हम इसमें chilli flakes ऐड करेंगे, आधा ही चम्मच हम इसमें chat masala यूज़ करेंगे। अगर आप chat masala नहीं है तो आप आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें वन फोर्थ टी स्पून जो है वो ज़ीरा डाल देंगे और बहुत अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे ना तो उसमें बहुत अच्छे से एक बाइंडिंग आ जाएगी चावल के आटे की वजह से। तो देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छा से बन के तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे ना कि हम अपना आटा ले लेंगे, उसे एक बार अच्छे से हाथों की सहायता से मसल लेंगे, उसे स्मूथ कर लेंगे और उसमें से एक लोई तोड़ लेंगे। लोई बहुत बड़ी भी नहीं और बहुत छोटी भी नहीं, तो एक लोई तोड़ के उसमें हम सूखा आटा लगाएँगे और उसको हम एकदम पतली सी रोटी बनानी है हमें। तो रोटी हमारी जितनी पतली रहेगी ना हमारा नाश्ता उतना अच्छा बन के तैयार होगा। तो बस सूखा आटा ले लेना है और हम उसमें एक पतली सी रोटी अपनी बना लेते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो बस देखिए इस तरीके से बेलना है और जब आपको लगे कि आपको सूखा आटा चाहिए तो आप लगा लीजिए और बेलते जाइए और पतला सा रोटी बना लीजिए। देखिए मैंने कितनी पतली रोटी बनाई है, मैं आपको दिखाती हूँ साइड से। तो ये देखिए रोटी हमारी कितनी अच्छी पतली सी बन के तैयार हुई है। तो बस अब हम एक चाकू लेंगे और चाकू से इसके चार भाग करेंगे बीच में से। तो इस तरीके से हमें नाश्ता बनाने के लिए ना इसको इस तरीके से काटना होगा। तो बीच में से चार भाग कर लेंगे हम इसके और हम अपने तीन भाग जो हैं वो साइड में रख लेते हैं और एक को हम अपने अभी इसमें चॉपिंग बोर्ड पे ही रहने देंगे। और हम जब चॉपिंग बोर्ड पे इसको रखते हैं ना तो उसके बाद हम एक बार और इसको बेलन से थोड़ा जितना हमसे हो सके उतना पतला हम इसको और कर लेंगे। तो थोड़ा सा बेलन चला लीजिए और बस उसके बाद हम इसमें ना अपना जो मसाला है वो उसकी थोड़ी क्वांटिटी लेंगे और उस क्वांटिटी को मतलब ऐसे हाथ पे लेके उसे गोल गोल लंबा करना है थोड़ा सा। लंबा करके हम उसको साइड में जहाँ पे हमारा जो चौड़ा वाला पोर्शन है उसमें रखेंगे और साइड के जो दोनों हिस्से हैं ना उसको हम अंदर दबा देंगे। ये देखिए, अब इसके बाद हम इसे रोल कर लेंगे। तो इस तरीके से आटा लीजिए, मतलब रोटी लीजिए और उसको रोल कर दीजिए और एक बार हाथों से ऐसे रोल करेंगे ना तो बहुत अच्छे से सील हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इस तरीके से ना हम अपने सारा नाश्ता जो है वो बना के रेडी कर लेना है। तो अब देखिए मैंने यहाँ पे ना सारा नाश्ता जो है वो बना के रेडी कर लिया है और दूसरे ही साइड मैंने एक पैन भी लिया है, उसमें तेल डाल दिया है। तो तेल जो है ना हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए है, तो इतना मीडियम हॉट होना चाहिए वो। और देखिए यहाँ पे मैं आपको ये दिखाना चाह रही हूँ कि यहाँ पे कितना अच्छे से जो हमारा नाश्ता है ना वो सील हो चुका है। उसके लिए हमको सील करने के लिए किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ तेल हमारा जो है वो मीडियम हॉट है, तो बस हम इसमें सारे नाश्ते को अपने डाल देते हैं। और पहले एकदम से उसे टच नहीं करना है, थोड़ा सा जब वो नीचे से पक जाए तो उसके बाद हम उसे पलटेंगे। तो देखिए अभी इसमें एक अच्छा सा कलर आने लग गया है। तो हम इसको थोड़ा अलटते पलटते हुए चारों तरफ से एक जैसा कलर आ जाए ना उस हिसाब से इसको हमको जो है तल लेना है। तो इस तरीके से बस ऐसे ऐसे घुमाते हुए हमें इसे पका लेना है अच्छे से। तो देखिए आप देख सकते हैं ना कि इसमें धीरे धीरे अब अच्छा सा गोल्डन वाला कलर आना शुरू हो गया है। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, कलर इसका चेंज हो चुका है, ये देखिए। तो बस हम इसको थोड़ा सा और वो करेंगे और उसके बाद जो है ना हम इसको अब निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हमारा जो ये नाश्ता है वो बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो गया है। देखिए कलर कितना अच्छा आया है। तो हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, नाश्ता हमारा बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको सॉस के साथ सर्व कीजिए, ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए, ये आपकी मर्ज़ी है। तो है ना डिलीशियस।